गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करेंगे अपना सिक्स क्लास का सेकंड चैप्टर जो कि है आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे on the trial of earliest people इसका मतलब क्या है कि जो uh, सबसे आदि मानव में जो लोग रहते थे मीन्स लाइक पैलियोलिथिक एज जो कि हमने बात की थी पिछली बार पाषाण काल में जो लोग रहते थे जब पत्थर का युग था जो कि जब दुनिया एडवांस नहीं हुई थी जब हम जंगलों में रहा करते थे और सिर्फ हंटिंग किया करते थे तब वो किस टाइप की लाइफ होती थी इस बारे में हम जानेंगे ठीक है? तो सबसे पहले देखते हैं human life has evolved over millions of years in earlier stages men were hunters and food gatherers इसका मतलब क्या है कि मानव सभ्यता को इवॉल्व होने में करीब करीब लाखों साल लग गए और हम शुरू शुरू में क्या थे, सिर्फ एक हंटर थे मीन्स लाइक हम हंट करके अपना फूड लेते थे और फूड गैदरर थे मतलब पेड़ों से या कहीं से ले लिए, ठीक है? तो या या तो हम जानवरों को मारते थे खुद से और फिर वहाँ से खाना लेते थे, या दूसरा क्या विकल्प था हमारे पास कि हम खुद फूड गैदर करते थे, ठीक है? तो हम क्या क्या हंट करते थे? हम वाइल्ड एनिमल्स हंट करते थे, हम फिशेज हंट करते थे और हम फ्रूट्स गैदर करते थे सीड्स गैदर करते थे नट्स गैदर करते थे और इससे हमारा जीवन यापन होता था। ठीक है? तो why did the earliest people lead a nomadic life इसका मतलब है कि शुरू शुरू में जो लोग रहते थे वो बंजारों की तरह क्यों इधर से उधर घूमकर अपना जीवन व्यतीत करते रहते थे? उसका कारण ये था कि अगर वो एक जगह पर रहते if they stayed at one places resources like plant and animals would finish अब अब एक ही जगह पे आप रहोगे तो वहां के जित आप दो साल तीन साल कहीं एक जगह ही रह रहे हो आप कुछ प्रोड्यूस कर नहीं रहे हो कुछ उगा रहे नहीं हो तो वहाँ के जितने भी पेड़ पौधे के जितने भी फल हैं वो आप खा लोगे कुछ दिन में और आसपास जितने भी एनिमल है वो आप खा लोगे। ठीक है तो आपके पास बचेगा ही नहीं इसलिए आपको एक जगह से दूसरे जगह मूव करना रहता था ताकि जब तक आप दूसरे जगह से एक फिर से उस जगह पे आओ तब तक वहाँ फिर से पेड़ पौधे उग जाए और फिर से काफ़ी सारे जानवर आ जाए ठीक है? तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है plants bear different fruits in different seasons so men had to move मतलब कि अब, अब जैसे कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में उगते हैं कुछ प्लांट्स होते हैं जो गर्मी में उगते हैं तो अगर आपको वहाँ पे चौबीसों घंटे रहना है चौबीसों घंटे नहीं मतलब तीन सौ पैंसठ दिन रहना है तब तो काम नहीं चलेगा आपको गर्मी में वैसे जगह जाना पड़ेगा जहाँ पे गर्मी वाला फसल होता हो ठंडे में वैसे जगह जाना पड़ेगा जहाँ पे ठंडा ठंडा वाला फसल होता हो तो इसीलिए हम एक जगह से दूसरे जगह मूव करते रहते हैं ठीक है? तो अब हम आगे चलते हैं आगे वाले टॉपिक पे अपने ठीक है? तो हम पुराने लोगों के बारे में पढ़ते कैसे हैं? ये हमने पिछले बार भी पढ़ा था इसका जस्ट ओवरव्यू एक ले लेते हैं कि आर्कियोलॉजिस्ट हमें बताते हैं कि बहुत सारे सेवरल टूल्स थे कि वो हम जो हैं वो हंटर गैदरर्स थे और हम कौन कौन से टूल इस्तेमाल करते थे। तो आर्कियोलॉजिस्ट कौन होते हैं जो ज़मीन खोद कर पुराने पुरानी चीज़ों का अध्ययन करते हैं, ठीक है? कि जो उस टाइम के मिले हुए चीज़ें रहते हैं उनको देखते हैं कि हम कैसे यूज़ करते थे, कैसे कौन कौन सी चीज़ें थी क्या क्या हम खाते थे, क्या हमारा लाइफ था तो ये सब हम यूज़ करते थे, ठीक है? तो अब आगे बढ़ते हैं। Tools were made of stone tools जो थे वो स्टोन के बने हुए थे और वुड के बने हुए थे ठीक है? और उसका हम यूज़ कैसे कैसे किस चीज़ में करते थे? मीट काटने में और फ्रूट को काटने में, ठीक है? तो नॉर्मल सा जैसे उस टाइम एक नॉर्मल ज़िंदगी जैसे हम जीते थे वैसे ही हम जीते हैं, ठीक है? आज भी हम जीते हैं, लेकिन आज ये नॉर्मल ज़िंदगी से हट के हम जीते हैं, क्योंकि आज हमारे पास कट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी एक नॉर्मल लाइफ तो हम ऐसे ही जीते हैं ना, हम एक चाकू लेते हैं और उसे काटते हैं, तो उस टाइम भी हम ऐसे ही नॉर्मल लाइफ जीते थे, बस आज हमारे पास मशीन्स काफ़ी काफ़ी आ गई हैं, ठीक है। तो wood was use to make huts and firewood. Wood का इस्तेमाल किस चीज़ में होता था? uh, अपना झोपड़ी बनाने में और uh, आग लगाने में। उसके बाद फिर हम पढ़ते थे, पढ़ते हैं where did early man lives, जो पुराने लोग रहते थे वो रहते कहाँ थे, ठीक है। तो हम रहते थे पानी के पास, ठीक है। पिछले बार भी हमने बात की थी पानी के पास क्यों रहते थे, क्योंकि पानी के पास रहेंगे तो हमें पा, पानी पीने के लिए मिलेगा, फिर और सारी चीज़ों में भी हम पानी का इस्तेमाल कर सकते थे, ठीक है। They lived in places where stones were found and made tools. अब ठीक है, हम वहाँ उस जगह पे रहते थे जहाँ पे काफ़ी सारे स्टोन मिलते थे, उसको uh, वो स्टोन मिलके हम क्या बनाते थे, उससे हम टूल्स बनाते थे और उसको हम क्या बोलते थे, फैक्ट्री साइट बोलते थे, ठीक है। तो the factory sites were found near discarded, ठीक है। वही चीज़ है कि अब उस फैक्ट्री साइट के पास पास हम uh, इसलिए फैक्ट्री हम वहाँ पे इसलिए इस्टेब्लिश करते थे क्योंकि वहाँ बहुत सारे स्टोन्स हमें मिलते थे, स्टोन से हम टूल्स बना सकते थे और बहुत सारे वेपन्स uh, बना सकते थे जिससे हम हंट कर सकते हैं एनिमल्स को, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं स्टोन एज। स्टोन एज को हम ब्रॉडली स्टोन एज क्यों बोलते हैं, क्योंकि उस टाइम हम जो टूल्स इस्तेमाल करते थे वो स्टोन के बने होते थे। आज हम जो टूल इस्तेमाल करते हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं, वो मेटल्स के बने होते हैं। जैसे तलवार हम इस्तेमाल करते हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं, स्टील के बने होते हैं। लेकिन उस टाइम जो हमारे टूल होते थे वो सिर्फ और सिर्फ स्टोन के बने होते थे, क्योंकि उस टाइम हमने मेटल्स डिस्कवर नहीं किया था। तो हम इस पूरे एज को तीन पार्ट में बांट सकते हैं, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक, ठीक है। तो तीन पार्ट में हम बांट सकते हैं इसको, पूरे स्टोन एज को, ठीक है। तो making stone tools, stone tools were used for two techniques, mean like where उसको बनाने के लिए वेर यूज्ड, फिर से पढ़ते हैं, stone tools were made using two techniques. Stone tools बनाने के लिए दो टेक्निक की इस्तेमाल होती थी। कौन कौन सी टूल्स? स्टोन ऑन स्टोन और प्रेशर फेकिंग। तो ये आप अब याद रखना कि स्टोन टूल्स बनाने के लिए हम दो टेक्निक इस्तेमाल करते थे, स्टोन ऑन स्टोन और प्रेशर फेकिंग। ये सिर्फ रटने वाली चीज़ है, आप मेन कंटेक्स्ट पे फोकस करना, लेकिन आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आ सकते हैं कि हमारे पास दो कौन से टेक्निक थे जिससे हम स्टोन टूल्स बना सकते थे। तो एक था stone tools, stone on stone और दूसरा था प्रेशर फेकिंग, ठीक है। अब आगे चलते हैं। तो उसके बाद मैन ने फायर डिस्कवर किया, ठीक है। तो एक्सीडेंटली क्या हुआ था कि हम जब पत्थर को घिसे तो हमें ऐसा लगा कि यार पत्थर में से कोई चिंगारी निकली और उससे हम फिर फायर का जन्म हुआ, ठीक है। तो उस फायर का जन्म हुआ, फिर हमने उस फायर का बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल किया। Over a period of time man learn several uses of fire, जो वही जो कि मैंने बताया कि समय के साथ हम अलग अलग फायर्स का यूज़ समझ गए, ठीक है। It was used in winters to keep warm, सर्दियों में इसका इस्तेमाल होता था अपने आप को गर्म रखने के लिए, और फिर उसके बाद नॉर्मल दिन में तो इसका इस्तेमाल कुकिंग के लिए होता ही था, ठीक है।
अब हम आगे चलते हैं। अर्ली रॉक पेंटिंग, ठीक है। तो शुरू उस टाइम हम पेंटिंग भी क्या करते थे, जिसको हम अर्ली रॉक पेंटिंग बोलते हैं, ठीक है। तो पढ़ते हैं इसके बारे में। तो मेन हम जो पेंटिंग करते थे वो जनरली वॉल्स पे किया करते थे, ठीक है। और ये चीज़ आपको भीमबेटका एमपी में मिलेगा और साउदर्न यूपी मतलब कि दक्षिण उत्तर प्रदेश में भी आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। और early mens painted and what they felt, मतलब अब हम उस टाइम जो चीज़ uh, सोचते थे अपने मन में वही चीज़ हम पेंट करते थे, ठीक है। जैसे हमने एक जानवर देख लिया तो हम जानवर को ही पेंट करते थे अपने दीवार पे, ठीक है। तो ऐसा ऐसा चीज़ हम पेंट करते थे, ठीक है। और जनरली हम क्या पेंट करते थे, मेन हंटिंग, मतलब कि जो आदमी हंट कर रहा हो किसी एनिमल को, ठीक है। विमेन ग्राइंडिंग, विमेन जो है कुछ पीस रही हो खाना बनाने के लिए। चिल्ड्रन जंपिंग, मतलब कि चिल्ड्रन जो है वो जंप कर रहे हैं खेलते खेलते। तो जो जो चीज़ हम देखती थी देखते थे वही हम पेंट किया करते थे, ठीक है। तो उसके बाद डेक्कन, डेक्कन कहाँ पार्ट पार्ट होता है, डेक्कन जो है वो आपका सदर्न महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश का पार्ट होता है। तो वहाँ पे हम पैलियोलिथिक साइट्स देख सकते हैं, जिसका एग्जाम्पल सबसे मेजर एग्जाम्पल है वो चिरकी नेवासा इन महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखना कि चिरकी नेवासा इन महाराष्ट्र जो है वो डेक्कन का वन ऑफ द मोस्ट और पैलियोलिथिक साइट का मीन्स पाषाण काल युद्ध का, पाषाण काल युग का one of the most important site था, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं, Kurnool in Andhra Pradesh and Hunsgi in Karnataka, ये दोनों जो है वो बहुत ही फेमस पैलियोलिथिक साइट है, कुर्नूल आंध्र प्रदेश में और हुंसगी कर्नाटका में। और ये कहाँ मिलता है, जैसे गोदावरी, कृष्णा और ताप्ती रीजन के जो पास पास वाले रीजन है, मीन्स लाइक उस रिवर के आसपास जो रीजन है उसको उसी के आसपास ये कुर्नूल आपको भी मिलेगा और हुंसगी, हुंसगी जो कि पैलियोलिथिक साइट है कर्नाटक में वो भी आपको मिलेगी, ठीक है। तो अब अगला लाइन पढ़ते हैं जो कि लिखा हुआ है, large number of palaeolithic tools from stone have been found. अब बहुत वहाँ पे हम रहते थे तो बहुत सारा पैलियोलिथिक टूल्स उस टाइम जो यूज़ किया हुआ टूल्स हम इस्तेमाल करते थे वो हमें लार्ज अमाउंट में, मतलब बहुत सारे अमाउंट में हमें आज भी मिलता है, ठीक है। Archaeologist are studying these tools carefully to understand the life of early man. अब आर्कियोलॉजिस्ट जो है वो ये, ये चीज़ लगातार खोज रहे हैं और ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि उस टाइम हम रहते कैसे थे, और वहाँ पे हमें हड्डियाँ, ठीक है, उसके बाद फिर हॉर्न्स, हॉर्न्स का मतलब क्या होता है, सिंग और टस्क ऑफ एनिमल, टस्क क्या होता है, हाथी का दांत वगैरह जो है ना, ये सब चीज़ भी मिले हैं जो कि जिससे पता लगता है कि हम इन सब चीज़ों का भी इस्तेमाल करते थे बहुत सारे अपने काम करने में। जैसे बोन्स का इस्तेमाल हम टूल्स के रूप में कर सकते हैं, ठीक है, हॉर्न्स का भी इस्तेमाल हम टूल्स के रूप में कर सकते हैं, टस्क का भी इस्तेमाल टूल्स के रूप में कर सकते हैं। तो इससे हमें उस टाइम रह रहे लोगों के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। तो ये था हमारा छोटा सा चैप्टर, चैप्टर टू, जिसका कि नाम था on the trial of earliest people. और इससे हम, हम, हमने ये जानने की कोशिश की कि उस टाइम के जो लोग रहते थे वो किस तरह रहा करते थे और कैसे हम उनके बारे में जानते थे। तो ये छोटा सा चैप्टर यहाँ पे समाप्त होता है। अब हम मिलेंगे अपने अगले चैप्टर में, ठीक है, चैप्टर थ्री में। तो chapter two of the history of class six is completed. I will make meet you in the next chapter. Okay, thank you, bye bye.